Sant Dadu Dayal Ka Jeevan. जीवन। दादू हंस रहें सुख सागर आए पर उपकार। आमतौर पर इतिहासकार मानव जाति के सबसे बड़े हितैषी संतों की ओर, जो केवल परोपकार के लिए इस संसार में आते हैं, ध्यान नहीं देते। संत सदा परोपकार के काम में लगे रहने के कारण स्वयं अपने जीवन का ब्यौरा नहीं लिखते। न इसके लिए उनके पास समय होता है और न उन्हें इसकी कोई चाह ही रहती है। इस तरह उनके जीवन की घटनाओं के संबंध में प्रायः कोई विशेष जानकारी नहीं हो पाती। बाद में निश्चित जानकारी के अभाव में उनके जीवन के विषय में अनेक मतभेद उत्पन्न हो जाते हैं। कबीर और अन्य महात्माओं की तरह Sant Dadu Dayal का जीवन भी अनेक प्रकार के मतभेदों से भरा पड़ा है। दादू दयाल के जन्म स्थान, जन्मतिथि, नाम, जाति, माता-पिता, गुरु, शिक्षा, यात्राओं तथा मृत्युकाल के संबंध में भारतीय और पश्चिमी विद्वानों ने अनेक परस्पर विरोधी विचार व्यक्त किए हैं और किसी एक के विरुद्ध दूसरे मत को सिद्ध करने के लिए शायद ही कोई निश्चित ऐतिहासिक प्रमाण प्राप्त हैं। अनेक मत मतांतरों में निम्नलिखित मत दादू के बाद के अनुयायियों में प्रचलित हैं, जिसे दादू मत को मानने वाले पुष्कर निवासी स्वामी नारायण दास जी भी मानते हैं। अहमदाबाद के लोधीराम नागर नामक ब्राह्मण के, जो रुई के व्यापार का पेशा करते थे, कोई पुत्र नहीं था। वे बड़ी लगन के साथ अपने धार्मिक कार्यों को किया करते थे और जो भी साधु महात्मा मिलते उनकी बड़ी ही आवभगत के साथ इस आशा से सेवा करते थे कि वे उनकी पुत्र की इच्छा पूरी करेंगे। एक दिन एक महात्मा उनके पास आए और लोधीराम की सेवा भक्ति से प्रसन्न होकर उनसे बोले, तुम हर रोज की तरह कल सुबह साबरमती में स्नान करने जाना, वहीं प्रभु की कृपा से तुम्हारी इच्छा पूरी होगी। दूसरे दिन सुबह लोधीराम जब नदी में स्नान करने गए तो उन्हें नदी की धारा में बहते हुए कमल दलों पर एक बच्चा मिला तथा उनके आश्चर्य और खुशी का ठिकाना न रहा। वे बड़े ही प्यार से बच्चे को घर ले आए। उनकी स्त्री बच्चे को देखकर फूली न समाई और कहा जाता है कि जैसे ही उसने बच्चे को गोद में लिया, उसके स्तनों में दूध भराया। परंतु रज्जब और दादू के दूसरे शिष्यों तथा दबिस्ताने मजाहिब के अनुसार दादू जन्म से मुसलमान थे और उनका पेशा धुनिया यानी रुई धुनने वाले का था।
भारतीय रहस्यवाद के विद्वान क्षिति मोहन सेन भी उन्हें मुसलमान ही मानते हैं। सेन के अनुसार दादू का पहला नाम दाऊद था। उनकी पत्नी का नाम हव्वा था और उनके दो पुत्र और दो पुत्रियाँ थीं। दादू का जन्म 1544 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 1603 ईस्वी में। दबिस्तान में दादू के पेशे का नाम नद्दाफ यानी जो धुनिया का अरबी नाम है, दर्ज है। पंडित सुधाकर द्विवेदी दादू को बनारस का मोची सिद्ध करने का प्रयत्न करते हैं और इनका नाम महाबली बताते हैं। इसके प्रमाण में द्विवेदी जी दादू की इस पंक्ति का हवाला देते हैं। दादू मोट महाबली, घट घृत मथि कर खाए। इसी आधार पर वे कहते हैं कि दादू पानी खींचने के लिए चमड़े की मोट सीने वाले महाबली नामक मोची थे, परंतु आधुनिक विद्वानों के अनुसार यह मत बिल्कुल गलत है। दादू वाणी के कई अन्य संस्करणों में मोट महाबली के बदले मोटा महाबली का पाठ है। मोटा का अर्थ हृष्ट पुष्ट होता है और महाबली से शक्तिशाली होने का अर्थ निकलता है। मोट शब्द का अर्थ मोची करना और महाबली विशेषण को व्यक्तिवाचक संज्ञा बना देना उचित नहीं। संदर्भ के अर्थ से भी इसका मेल नहीं बैठता। दादू नाम कैसे पड़ा, इसके संबंध में भी मतभेद है। क्षितिमोहन सेन के मत का उल्लेख हो ही चुका है, जिसके अनुसार दादू का पहला नाम दाऊद था। बाद में यह नाम दाऊद से दादू में बदल गया। दूसरी विचारधारा के अनुसार बचपन से ही दादू की आदत अपना सामान दूसरों को दे देने की थी। उनकी इसी दानशील आदत के कारण इनके माता-पिता ने इनका नाम दादू रख दिया। फारसी शब्द ददन से जिसका अर्थ देना होता है, दादू नाम पड़ गया। कुछ लोगों का यह भी कहना है कि चूंकि दादू जी सबको भाई कहकर संबोधित किया करते थे, इसलिए लोग उन्हें प्यार से अपनी भाषा में दादू कहने लगे। जो भी हो, इस पुस्तक का मुख्य उद्देश्य दादू की शिक्षा पर प्रकाश डालना है। अतः उनके जन्म, जाति और नाम संबंधी मतभेदों का हमारे लिए विशेष महत्व नहीं है। दादू की विशेष क्षमाशीलता और दयालुता के कारण उनके नाम के साथ दयाल शब्द जोड़ दिया गया है। निम्नलिखित घटना उनकी स्वाभाविक क्षमाशीलता और दयालुता को अच्छी तरह जाहिर करती है। एक बार की बात है कि दो ब्राह्मण जिज्ञासु दादू से दीक्षा लेने और उनका उपदेश सुनने के लिए उन्हें खोजते हुए आए।
जब वे उनकी कुटिया के पास पहुँचे तो उन्हें एक नंगे सिर वाला व्यक्ति उनकी ओर आता हुआ दिखाई पड़ा। नंगे सिर वाले व्यक्ति को देखना एक अपशकुन समझकर ब्राह्मणों ने इस अपशकुन के दोष को दूर करने के लिए उस व्यक्ति के सिर पर ठोंग मारी, यानी मुड़ी हुई उंगली से मारना, और फिर उस व्यक्ति से दादू का पता पूछा। उसने पास की एक छोटी सी कुटिया की ओर संकेत किया और अपनी राह ली। जब ब्राह्मण उस कुटिया पर पहुँचे तो उन्हें पता चला कि दादू थोड़ी देर के लिए कहीं बाहर गए हुए हैं। कुछ समय बाद जब दादू लौटे तो ब्राह्मणों ने देखा कि यह तो वही आदमी है जिसके सिर पर इन दोनों ने ठोंग मारी थी। अत्यंत लज्जित होकर और पछतावा करते हुए वे बार बार दादू से क्षमा मांगने लगे। दादू ने उनकी चिंता और भय को दूर करते हुए सहज भाव से मुस्कुराकर कहा, भाई, जब कोई ग्राहक एक साधारण सा मिट्टी का घड़ा भी लेने जाता है तो वह टंकोर कर देख लेता है कि घड़ा फूटा तो नहीं है, और आप लोग तो गुरु धारण करने आए हैं। आपके लिए यह बिल्कुल उचित है कि गुरु को धारण करने से पहले आप उसे भली भांति टंकोर कर देख लें कि वह ठीक तो है। दादू पंथियों की परंपरा के अनुसार दादू अपने गुरु वृद्धानंद बूढ़न से ग्यारह वर्ष की अवस्था में मिले, जबकि वे अपने मित्रों के साथ कांकरिया तालाब पर खेल रहे थे। उस वृद्ध पुरुष के प्रभावशाली और गंभीर व्यक्तित्व को देखकर अन्य बालक तो भाग गए, पर दादू आदरपूर्वक उनके पास गए और अपने पास जो एक पैसा था वह भेंट किया। वे महात्मा दादू की सरलता, निश्चलता और श्रद्धा भाव से बहुत खुश हुए। उन्होंने दादू को प्रसाद दिया और कृपापूर्वक उसके सर पर अपना हाथ रखा, जिससे दादू के शरीर में रूहानियत की एक लहर दौड़ गई। सात वर्ष बाद जब दादू अठारह वर्ष के थे, उन्हें गुरु ने फिर दर्शन दिया। दादू अब अपनी साधना में निपुण हो चुके थे, इसलिए उन्हें गुरु द्वारा इस गूढ़ सत्य का Rajasthan में जाकर प्रचार करने की आज्ञा मिली। इस घटना से दादू के जीवन में एक महत्वपूर्ण मोड़ आया। उसके बाद का उनका पूरा जीवन गहरी साधना करने, सच्चे जिज्ञासुओं को इस रूहानी सत्य का ज्ञान देने और लगातार बढ़ते हुए अपने शिष्यों की प्रार्थना पर जगह-जगह जाकर लोगों में सच्चे मार्ग का प्रचार करने में लगा। कुछ विद्वानों का कहना है कि दादू के गुरु शेख बूढ़न थे, जो कादरी शाखा के एक सूफी महात्मा थे।
जो दादू की युवावस्था के प्रारंभिक काल में जीवित थे। शेख बूढ़न Akbar के समय में हुए थे और उनके वंशज अब भी जयपुर के पास सांभर में पाए जाते हैं। 19 वर्ष की अवस्था में दादू ने अहमदाबाद से विदा ली और छह वर्षों तक गुजरात और Rajasthan के बीच जगह-जगह घूमते हुए 25 वर्ष की अवस्था में सांभर पहुँचे, जो Rajasthan की प्रसिद्ध नमक झील सांभर के किनारे बसा हुआ है। वे सांभर में बारह वर्ष रहे। यद्यपि दादूजी विवाहित थे और संत कबीर की तरह अपने पूर्वजों के पेशे से अपनी जीविका चलाते हुए गृहस्थ जीवन व्यतीत करते थे, फिर भी उनका जीवन परमात्मा की गहरी भक्ति में लगा हुआ था और वे पूरी तरह परमात्मा की कृपा पर निर्भर रहते हुए पूर्णतः संतुष्ट जीवन बिताते थे। उनके अनुसार मांग कर खाना इस मार्ग पर चलने के लिए उचित नहीं है। दादू रोजी राम है, राजिक रिजिक हमार, दादू उस पर साध सूं, पोष्या सब परिवार, मांगी न खाए नहीं जग आसा। उनके परिवार में उनकी पत्नी, उनके दो लड़के और दो जुड़वा लड़कियाँ थीं। बड़े लड़के की पैदाइश उनके बत्तीस वर्ष की अवस्था में हुई। छोटा लड़का दो साल बाद पैदा हुआ और उसके दो वर्ष बाद जुड़वा लड़कियों का जन्म हुआ। सभी को बाद में दादू ने अपना शिष्य बना लिया। थोड़े ही दिनों में दादू ने गुजराती, फारसी और संस्कृत का अच्छा ज्ञान प्राप्त कर लिया, पर यह ठीक पता नहीं कि उनकी पढ़ाई नियमित रूप से किसी विद्यालय में हुई या यूँ ही उन्होंने विद्या सीखी। जो भी हो, विभिन्न स्थानों में भ्रमण करने से उनके ज्ञान में अवश्य ही काफी वृद्धि हुई होगी। जैसा कि उनकी वाणी में आए कई भाषाओं के शब्दों और उनकी उच्च कोटि की पदावली से स्पष्ट पता चलता है। इससे भी बढ़कर उनकी वाणी में जो गरिमा, सुंदरता और हृदय को छूने वाली शक्ति है, वे बिना गहरी अंतर्दृष्टि और उच्चतम रूहानी अनुभव के संभव नहीं है। दादू साहिब के संबंध में कई चमत्कारिक घटनाओं का उल्लेख पाया जाता है। हालाँकि उनके लिए इनका कोई महत्व नहीं था और वे स्वयं ये नहीं कहते थे कि वे चमत्कार दिखलाते हैं। उनके अनुसार संत परमात्मा से एकाकार हो चुके होते हैं, इसलिए परमात्मा स्वतः संतों व उनके प्रेमी सेवकों की विशेष रूप से संभाल करता है, जो सामान्य लोगों की दृष्टि से चमत्कार कहा जाता है। वे इस संबंध में अपनी भावना यूँ व्यक्त करते हैं।
करे करावे साइयां, जिन दिया औजूद, दादू बंदा बीच है, शोभा कू मौजूद। दादू साहिब के जीवन की ऐसी कुछ घटनाओं का हम यहाँ संक्षेप में उल्लेख करते हैं। सांभर में आने के बाद कुछ ही दिनों के अंदर दादू की शिक्षा और उनके रहन सहन के ढंग को देखकर हिंदू और मुसलमान दोनों उनसे चिढ़ने लगे, क्योंकि दादू अपने को किसी जाति या कौम का नहीं मानते थे। जाति भेद की अवहेलना करते थे, मूर्ति पूजा, उपवास, व्रत और तीर्थ यात्रा का खंडन करते थे और किसी भी विशेष प्रकार की धार्मिक वेशभूषा को व्यर्थ बताते थे। इसलिए लोगों ने स्थानीय अधिकारियों के पास शिकायत की और इन पर कड़ी कार्रवाई करने की मांग की। तदनुसार अधिकारियों ने ये घोषणा कर दी, जो दादू के पास जाएगा उसे 500 रुपया दंड भरना होगा। इस हुक्म के बावजूद भी दो प्रेमी शिष्य दादू के दर्शन के लिए चले आए। दादू ने उन्हें समझाया कि वे सरकार को 500 रुपया दंड देकर इस प्रकार अपने धन को व्यर्थ ही बर्बाद कर रहे हैं। इस पर शिष्यों ने जवाब दिया कि जब तक हमारे पास पैसा है तब तक हम दंड देंगे और आपके अनमोल दर्शन और सत्संग का लाभ उठाएँगे। यह तो सचमुच में एक सस्ता सौदा है। उनके दृढ़ संकल्प और पक्के इरादे से प्रसन्न हो दादू ने कहा कि हुक्मनामे को अच्छी तरह पढ़कर दंड देना। जब इन प्रेमी शिष्यों को पकड़कर कचहरी में हाजिर किया गया और उनका कसूर साबित करने के लिए आदेश पत्र पढ़ा गया तो उसमें यह लिखा हुआ था, जो दादू के पास नहीं जाएगा उसे पाँच सौ रुपये दंड भरना होगा। इसे सुनकर सभी भौचक्के रह गए और दोनों शिष्यों को तुरंत रिहा कर दिया गया। शिष्यों ने कहा कि अब तो इस हुक्म के अनुसार हम दोनों को छोड़कर बाकी सभी लोगों को जुर्माना देना चाहिए। इस घटना से कुछ लोगों को अब ऐसा लगने लगा कि दादू सच्चे महात्मा हैं, परंतु सांभर मुसलमानी राज्य के अंदर था और स्थानीय मुसलमान शासकों के लिए दादू को एक सच्चा फकीर मानना कठिन था। अजमेर का एक काजी जो सांभर के दौरे पर आया हुआ था, कुरान शरीफ को अपने हाथ में लिए हुए दादू के पास गया और धमकाते हुए उनसे पूछा कि खुदा को राम कहने का कुफ्र वे क्यों करते हैं? राम को पूजने वाला तो काफिर होता है। दादू जी ने अपनी बात नम्रता पर दृढ़ता के साथ स्पष्ट करने की कोशिश की और काफिर का अर्थ यूं बताया।
सो काफिर जो बोले काफ, दिल अपना नहीं राखे साफ। साईं को पहचाने नाही, कूड़ कपट सब उस ही माही। इससे काजी और भी नाराज होकर अनाप शनाप बकने लगा। इस पर Dadu ने कहा, काजी कजा न जानही, कागद हाथ कतेब, पढ़ता पढ़ता दिन गए, भीतर नाही भेद। इस पर क्रोधित होकर काजी ने Dadu के मुख पर मुक्का मारा। Dadu ने न इसका कोई प्रतिवाद किया और न ही कोई नाराजगी जाहिर की, बल्कि अपने मुख की दूसरी ओर को काजी की तरफ घुमाते हुए कहा कि आपकी जितनी इच्छा हो मारकर अपना पूरा गुस्सा निकाल लीजिए। कहा जाता है कि Dadu के क्षमाशील व्यक्तित्व से काजी बहुत प्रभावित हुआ और लज्जित होकर उसने Dadu से क्षमा याचना की। कुछ समय बाद विलंद खान खोजा नामक एक उच्चाधिकारी सांभर में आया और Dadu के शत्रुओं ने उसे उकसाया कि वह Dadu पर मतवाला हाथी छोड़कर उन्हें मरवा डाले। जब ऐसा किया गया तो सभी लोग तितर-बितर हो गए, पर Dadu निर्भय और शांत खड़े रहे तथा ईश्वर के प्रति कृतज्ञता प्रकट करते हुए बोले, Dadu कहे, जे तू राखे साइयां तो मार न सके कोई, बाल न बंका कर सके जे जग बैरी होए। हाथी Dadu के पास आकर शांत खड़ा हो गया और Dadu ने उसे प्रेम से थपथपाया। इस दृश्य को देखकर सभी चकित रह गए। Dadu के शत्रुओं को फिर भी Dadu की महानता का बोध नहीं हुआ और वे उन्हें दंड देने के लिए अवसर की ताक में रहने लगे। एक दिन सुबह Dadu कोई भक्ति गीत गा रहे थे। मुसलमानों ने इसका बुरा माना और उस पर यह इल्जाम लगाकर कि यह काफिर नमाज पढ़ने के समय में शोर मचाता है, एक साथ उन पर टूट पड़े और उन्हें बुरी तरह मार पीट कर विलंद खान खोजा के सुपुर्द कर दिया। विलंद खान ने उन्हें हवालात में बंद कर दिया, पर Dadu को फिर भी उसी प्रेम के साथ गाते सुनकर सभी विस्मित हो गए। उन्होंने देखा कि Dadu का एक शरीर हवालात की कोठरी के अंदर है और दूसरा शरीर बाहर है। इस घटना ने विलंद खान की आंखें खोल दीं। उसने तुरंत Dadu को रिहा कर उनसे क्षमा याचना की और उनके पैरों में गिर पड़ा।
इस पर दादू जी ने बड़ी कृपा पूर्वक उससे यह कहा, हम सोना तुम किया सुनारा, तावे धनी रू नाम तुम्हारा। इस घटना के बाद से विलंद खान दादू का समर्थक बन गया और उनके प्रति लोगों की दुश्मनी प्राय जाती रही। दादू की इस प्रकार की शक्ति को देखते हुए एक बार सात विभिन्न जमायतों ने एक ही दिन धार्मिक उत्सव मनाने का कार्यक्रम बनाया और सभी जमायतों ने ठीक एक ही समय में दादू को शामिल होने के लिए आमंत्रित किया। परंतु चूँकि दादू किसी एक जमायत पर विशेष अनुग्रह करके दूसरों का दिल दुखाना नहीं चाहते थे, इसलिए वे कहीं भी नहीं गए और भजन में बैठ गए। परमात्मा की कृपा से वे ठीक समय पर सातों जमायतों में शामिल पाए गए। दादू दयाल की दयालुता और क्षमाशीलता असीम थी। एक रात उनके आश्रम में एक चोर घुस गया। उसकी आहट से कुछ शिष्यों की नींद खुल गई और उन्होंने आवाज़ दी कि कौन है। कोई उत्तर ना मिलने पर उन्हें संदेह होने लगा। दादू तुरंत उठ गए और शिष्यों से कहा कि शोर ना मचाओ। धीमी आवाज़ में वे चोर से ये कहते हुए सुने गए कि तू जल्दी यहाँ से भाग जा, नहीं तो लोग तुझे पकड़कर सजा देंगे। दूसरे दिन सुबह वह चोर दादू के पास आया और फिर कभी चोरी ना करने की शपथ ली। अब जब स्थिति दादू के अनुकूल हो गई और उनकी ख्याति दूर दूर तक फैल गई तो आमेर के प्रसिद्ध गलता मठ के हिंदू महंत ने दादू जी को अपने संप्रदाय में मिलाने के लिए माला और तिलक लेकर, जो उस समय संप्रदाय में मिलाने की परंपरागत रस्म थी, चार साधुओं को सांभर दादू जी के पास भेजा। परंतु दादू ने इन शब्दों के साथ संप्रदाय में शामिल होने के आमंत्रण को अस्वीकार कर दिया। आपने फरमाया, दादू, माला तिलक सू कुछ नहीं, काहू सेती काम, अंतरी मेरे एक है, अह निस उसका नाम। उनके उत्तर से नाराज़ होकर साधुओं ने कहा कि यदि दादू उनके हिंदू राज्य में होते तो वे उन्हें अपने संप्रदाय में मिलाकर छोड़ते। सांभर के मुसलमानी राज्य में होने के कारण वे विशेष कुछ नहीं कर सकते थे। इस पर दादू ने कहा कि परमात्मा की कृपा से वे आमेर भी आएँगे। उसके कुछ समय बाद दादू ने सांभर को छोड़कर, जहाँ वे बारह वर्ष तक रहे थे, आमेर में, जो उन दिनों वर्तमान जयपुर की राजधानी थी, अपना निवास स्थान बनाने का निर्णय किया। उनकी ख्याति वहाँ बहुत पहले ही पहुँची हुई थी, अतः उनका वहाँ हार्दिक स्वागत हुआ।
बहुत से गणमान्य व्यक्ति उनके शिष्य बन गए और आमेर के राजा भगवान दास, जो राजा मानसिंह के पिता थे, स्वयं उनके भक्त और समर्थक हो गए। जब दादू आमेर में थे तो कहा जाता है कि बादशाह Akbar के यहाँ से उन्हें फतेहपुर सीकरी आने का बुलावा आया। दादू ने कहा, इस गरीब आदमी से बादशाह को क्या लेना है, पर यदि भक्त Akbar आना चाहे तो उसका स्वागत है। Akbar इस उत्तर के आशय को समझकर प्रसन्न हुआ। सन 1586 ईस्वी में 40 दिनों तक Akbar ने दादू के साथ धर्म के विषय पर बातचीत की। कहा जाता है कि इस अवसर पर मुसलमान, जैन तथा अन्य धर्मों के महात्मा भी इस वार्ता में शामिल हुए। दादू की गंभीर विषयों को सरल ढंग से समझाने की कला तथा गहरे सत्य की अनुभव भरी और चकित कर देने वाली व्याख्या से सभी लोग बहुत ही प्रभावित हुए। अपने सिद्धांत के प्रति दृढ़ निष्ठा के साथ ही अन्य धर्मों के प्रति उनकी महान सहिष्णुता का उन सबके ऊपर विशेष असर हुआ। दादू के ज्ञान से भरे शब्दों से आश्चर्यचकित हो विद्वानों और महात्माओं ने उनसे जानना चाहा कि उन्होंने किस पुस्तक से यह ज्ञान प्राप्त किया है। दादू जी ने बताया कि सर्वशक्तिमान परमात्मा ने हमारे शरीर के अंदर ही ज्ञान का समस्त भंडार रख छोड़ा है, जिससे सहज ही सब कुछ प्राप्त किया जा सकता है। आपने फरमाया, दादू काया अंतर पाया, निरंतर निर्धार, सहजें आप लखाया, ऐसा समरथ सार। फिर उनके पूछने पर कि वे किस मंदिर में परमेश्वर की आराधना करते हैं, दादू ने अपने शरीर को ही हरि मंदिर बताया और ये स्पष्ट किया कि अंतर्मुखी पूजा ही वास्तविक पूजा है। दादू भीतर पैस कर, घट के जड़े कपाट, साईं की सेवा करे, दादू अविगत घाट। आत्म माहे राम है, पूजा ताकी होई, सेवा बंदन आरती, साध करें सब कोई। ईश्वर की जाति, शरीर और रंग आदि के संबंध में पूछने पर उन्होंने कहा, दादू इसक अल्लाह की जात है, इसक अल्लाह का अंग, इसक अल्लाह औजूद है, इसक अल्लाह का रंग।
लगता है इस वार्ता का बादशाह Akbar के ऊपर गहरा प्रभाव पड़ा। उसकी दृष्टि अधिक उदार हो गई और दूसरे धर्मों के प्रति उसकी सहानुभूति भी बढ़ गई। कहा जाता है कि इसी के फलस्वरूप इस प्रसिद्ध Mughal बादशाह ने सिक्कों से अपना नाम हटवाकर उनमें एक तरफ जला जुलालुह यानी उस परमात्मा की महिमा बनी रहे और दूसरी तरफ अल्लाहु Akbar लिखवा दिया। Akbar Dadu को बहुत सा धन देना चाहता था, पर Dadu ने अपने नियम अनुसार विनम्रतापूर्वक अस्वीकार कर दिया। वे कभी किसी से रुपया पैसा नहीं लेते थे। उनका यह नियम था कि कोई चीज भेंट में दिए जाने पर वे तुरंत उसे लोगों में बांट दिया करते थे। अंत में Akbar ने उन्हें कुछ दान देने का एक तरीका सोचा। Akbar के पास एक तोता था जो कुरान शरीफ के कुछ अंश सुनाया करता था। वह तोता बहुमूल्य रत्न जटित सोने के पिंजरे में रखा जाता था। Akbar ने सोचा कि एक छोटी सी धार्मिक भेंट के रूप में Dadu तोते को ग्रहण कर लेंगे और तोते के साथ उसका बहुमूल्य पिंजरा उनको दे दिया जाएगा। पर Dadu ने इस भेंट को भी अस्वीकार करते हुए यह कहा कि उनके पास पहले से ही इस प्रकार का ज्ञानी एक मन रूपी तोता है जो शरीर रूपी पिंजरे में रहता है। आपने फरमाया, Dadu यह तन पिंजरा माही मन सूवा, एकै नाव अल्लाह का पढ़ हाफिज हुआ। इस प्रकार Sant Dadu Dayal ने अमीर गरीब सब पर एक समान रूहानी अमृत की वर्षा करते हुए निस्वार्थ भाव से अपनी जिंदगी बिताई। पार्थिव शरीर से अपना संबंध भी आपने बड़ी ही पवित्रता और गरिमा के साथ तोड़ा। अपने जीवन के आखिरी दिन आपने अपने शिष्यों को एक बड़ा ही भव्य दर्शन दिया और उनसे विदा लेने के बाद स्नान किया और एक एकांत स्थान पर मृत्यु की राह देखते हुए गहरे ध्यान में लीन हो गए। उनके दोनों लड़के उनके कुछ प्रिय शिष्यों के साथ उस अंतिम अवसर पर उपस्थित थे। जैसी कि उन्होंने पहले से हिदायत कर रखी थी, रोने और शोक का अशोभन प्रदर्शन नहीं किया गया। फिर उनकी पूर्व आज्ञानुसार उनके शव को एक पालकी में रखकर उनके मृत्यु स्थान नरैना से कोई बारह मील दूर भौराना की पहाड़ी पर ले जाया गया।
एक ऊंचे टीले पर उनके शव को रखकर सबने उनके शरीर की अंतिम वंदना की और उसे एक चादर से ढक दिया गया। फिर वे भक्तिपूर्ण संकीर्तन करने लगे। Dadu पंथियों के बीच इस संबंध में एक कथा प्रचलित है कि उस समय एक अद्भुत घटना घटी। Dadu के एक प्रमुख शिष्य टीला को अचानक पहाड़ी के मध्य भाग की गुफा द्वार पर Dadu के दर्शन हुए और टीला ने सबका ध्यान उस ओर दिलाया। सबको अपने गुरु का दर्शन प्राप्त हुआ और गुरु संतों सत्य राम बोलकर अंतर्ध्यान यानी लोप हो गए। पालकी में शरीर के स्थान पर सुगंधित फूलों का एक ढेर पाया गया। कबीर की मृत्यु के संबंध में भी एक ऐसी ही कथा जुड़ी हुई है।